अस्सलामुअलैकुम, welcome to student tube. आज के इस लेक्चर में chapter 4 I.COM Part 1 Business Math book है Shahid Jamal की। चैप्टर है Function and their Graph और क्वेश्चन है अब फाइंड द स्लोप। अब स्लोप किसका फाइंड किया जाता है? वो लाइन जो हम Graph में ड्रॉ करते हैं उस लाइन का स्लोप फाइंड करते हैं, ठीक है। सो स्लोप का फॉर्मूला सबसे पहले देखते हैं।
अब
अगर हम यहाँ पर देखें तो इन दोनों पॉइंट्स को, इन दोनों ब्रैकेट को, तो ये वही हैं जो कि हम पिछले क्वेश्चंस कर चुके हैं। टेबल ऑफ वैल्यूज़ जिस तरह से फाइंड करते थे इक्वेशन से, ये वही उनमें से ही दो पॉइंट है जो कि हम Graph में प्लॉट करते थे। अब अगर हम इनको Graph में प्लॉट करें और जो लाइन बनेगी तो उस लाइन का हमने यहाँ पर स्लोप फाइंड करना है, ठीक है। तो स्लोप का फॉर्मूला होता है, आपको यहाँ पर Graph वगैरह बनाने की ज़रूरत नहीं है। स्लोप को हम रिप्रेजेंट करते हैं m से, और m is equal to y two minus y one upon x two minus x one. So यहाँ पर एक्स वन ये है, वाई वन ये है, एक्स टू ये है, वाई टू ये है। बहुत ही ज़्यादा simple. m is equal to y two में है हमारे पास सेवन माइनस वाई वन में है हमारे पास ज़ीरो अपॉन, अब यहाँ पर नीचे एक्स टू यानी कि थ्री और माइनस यहाँ टू। सो ऊपर सेवन आ गया, नीचे क्या आया, थ्री में से टू गए, वन बचा, तो वन की कोई वैल्यू नहीं है, तो हमारा आंसर जो आ जाएगा वो आ जाएगा सेवन, ठीक है। अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल भी सेम इसी तरह से है। ये है एक्स वन, ये है y one, x two, y two, ठीक है। So m is equal to यानी कि slope is equal to y two minus y one upon x two minus x one. अब वाई टू है हमारे पास टू माइनस वाई वन है एट अपॉन एक्स टू है हमारे पास थ्री और माइनस एक्स वन है हमारे पास वन। सो यहाँ पर तो बचा माइनस सिक्स, अब यहाँ पर बच गया टू। सो टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, सो माइनस थ्री आंसर। तो ये दो क्वेश्चन उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे समझ आ गए होंगे। मज़ीद एक्सरसाइज एंड क्वेश्चंस के लिए चैनल को करें Subscribe एंड साथ ही अपने classmate एंड फ्रेंड से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।